आज मैं आपके साथ में बथुआ की ट्रेडिशनल रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि उरद दाल के साथ में बनाई जाती है। हमारे यूपी में ख़ास तौर पे सर्दियों में ये रेसिपी बनाई जाती है, क्योंकि सर्दियों में ही बथुआ मिल पाता है। तो चलिए मिलकर बनाते हैं आज की ये खास रेसिपी। स्वागत है आपका Mala's Cooking Tadka में। तो सबसे पहले इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने ये हरा भरा बथुआ ले लिया है। ये एक बंच बथुआ है, उसे मैंने अच्छे से धो लिया है चार से पाँच पानी से और इस तरीके से इसे बारीक बारीक कट कर लें। तो पूरे बथुए को इसी तरीके से हम काट करके तैयार कर लेते हैं। और अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक कुकर लेंगे और ये मैंने ली है सौ ग्राम उड़द की छिलके वाली दाल। इसे मैंने अच्छे से धो लिया है, एक से दो पानी से अच्छे से धो लें और धोने के बाद में इसे हम कुकर में डाल देंगे। और अब इसमें देखिए मैं पानी डाल रही हूँ, तो ये एक गिलास पानी मैंने डाला और ये दूसरा गिलास पानी है। नाप के डालेंगे तो आपके लिए आसानी रहेगी। इस तरीके से पानी ज़्यादा नहीं होगा और कम भी नहीं होगा, बाद में हम ज़रूरत के अनुसार पानी ऐड करेंगे। तो दो गिलास पानी मैंने इसमें ऐड कर लिया है और अब ये कटा हुआ बथुआ इसमें डाल देंगे, साथ में हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे, नमक स्वाद के अनुसार इसमें डाल देंगे। इसके बाद इसे साइड में रखेंगे और हमने ये दो हरी मिर्च ले ली है, दो इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है और आठ से दस लहसुन की कलियाँ ले ली हैं। और इसे हमें इस तरीके से कूटनी लेनी है और उसमें इसे कूट लेना है। कूट कर डालेंगे तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन इतना थोड़ा होने की वजह से मिक्सी में ये ठीक से पीस नहीं पाता है, तो आप चाहें तो सिलबट्टे में इसे पीस लें। तो ये देखिए मैं इसे इस तरीके से कूटनी में कूट करके ले रही हूँ, तो ये करीब एक टेबल स्पून हो गया है। और अब इसे हम इसी दाल में डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद इसका हमें ढक्कन लगा देना है। और अब इसे हम गैस पे चढ़ा देंगे। तो गैस पे धीमी आंच पे कम से कम पाँच से छः सीटी आने तक इसे हमें कुक कर लेना है। और जब तक दाल हमारी कुक हो रही तब तक हम लेंगे कटोरी, उसमें एक टेबल स्पून मैं ले रही हूँ ये बेसन। और अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा पानी इसमें डालना है और पानी डाल करके इसका एक हमें घोल सा तैयार कर लेना है। तो ये देखिए इस तरीके से इसका हमें पतला सा घोल तैयार करके रखना है। तो ये देखिए हमने इसे तैयार कर लिया है। अब इसे हम साइड में रखेंगे, दाल चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दाल में हमारी पाँच से छः सीटी आ चुकी थी, मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया था। और पाँच से छः सीटी आने के बाद में ये देखिए हमारी दाल जो है अच्छे से कुक हो चुकी है, बथुआ भी अच्छे से इसमें मिल गया है। तो अब गैस हमने जला ली है और अब हम क्या करेंगे, इसे जो घोल हमने बनाया है इसी दाल में हम डाल देंगे और इसे इस तरीके से चला देंगे। मैंने इसमें बेसन का घोल बनाया है, अगर आप चाहें तो बाजरे के आटे का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। और अब बस ये चला देंगे, गैस की फ्लेम को धीमा रख के इसे हमें कुक करना है। करीब तीन से चार मिनट धीमी आंच पे इसे हमें इसी तरीके से अच्छे से कुक करना है। जब तक कि अच्छे से खौलने ना लगे तब तक कि हमें इसे कुक करना है।
और ये देखिए इस तरीके से नीचे से चलाते रहेंगे क्योंकि बेसन हमने डाला है तो वो नीचे से लगने ना पाए, इसलिए इसे हम चलाते रहेंगे। और ये देखिए तीन से चार मिनट के बाद दाल अच्छे से खौलने लगी है, तो इसका मतलब है दाल भी अच्छे से कुक हो गई है और जो बेसन हमने मिलाया था इसमें अच्छे से घुल मिल गया है। इसे हम उतार देंगे और गैस पे हम पैन चढ़ा देंगे और इसमें शुद्ध सरसों का तेल मैं ले रही हूँ करीब दो टेबल स्पून। तेल को अच्छे से गर्म कर लें। इसके बाद करीब 15 से 20 कली लहसुन को मैंने काट कर इसमें ले लिया है और दो से तीन हरी मिर्च हम ले लेंगे। लहसुन इसमें थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है क्योंकि इस दाल में जो लहसुन का तड़का होता है वही स्वादिष्ट लगता है। तो अब इसे अच्छे से हमें कुक कर लेना है, लहसुन को अच्छे से लाल हो जाने देना है और जब अच्छे से लहसुन लाल हो जाए तब इसमें हम दो पिंच हींग डाल देंगे। हींग का स्वाद इसमें बहुत ही अच्छा आता है। साथ में हमने उड़द की दाल का इस्तेमाल किया है तो उसको डालने से ये अच्छे से पच जाएगी। गैस बंद करके लाल मिर्ची डाल देंगे या काश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और बस तड़के को हम दाल में लगा देंगे। लाल मिर्च डाल देने से इसका जो कलर है बहुत ही अच्छा आ जाता है। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये लीजिए स्वादिष्ट दाल बनकर तैयार है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, सर्दियों में जो बथुआ होता है बहुत ज़्यादा आता है क्योंकि ये सर्दियों का ही राजा है। गर्मियों में ये दिखाई नहीं देता है। सर्दियों में आलू वगैरह के बीच में ये अपने आप से निकल आता है और बहुत ही हेल्दी होता है। इसे सर्दियों में ज़रूर से ज़रूर खाना चाहिए। शरीर को ये गर्म रखता है। इसमें ढेर सारा आयरन भी होता है। तो ये देखिए मैं इसे बाजरे की रोटी के साथ में सर्व कर रही हूँ, साथ में प्याज रख रही हूँ और ऊपर से घी। अब घी लगाने के बाद में इस रोटियों के साथ में इस दाल का जो टेस्ट आता है ना, मैं बता नहीं सकती हूँ, बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही मज़ेदार ये लहसुन के तड़के वाली दाल लगती है। तो इस सर्दियों में एक बार इस तरीके से आप इस दाल को बनाकर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगती है और एकदम गाँव के स्टाइल की ये दाल और बाजरे की रोटी खाने के बाद जो स्वाद मिलता है ना, बहुत ही मज़ेदार लगता है। बिल्कुल वो कॉम्बिनेशन है जो हमें गाँव में मिलता है। तो इसे बनाकर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपकी ये रेसिपी कैसी बनी है। अगर रेसिपी मेरी आज की ये अच्छी लगी हो, थोड़ी भी आपको हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियोज आपको टाइम पर मिल सकें। फ्रेंड्स, किस किस के घर में बाजरे की रोटी के साथ में ये दाल बनती है मुझे कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपको बाजरे की रोटी बनाना नहीं आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपके लिए ये वीडियो भी चैनल पर ज़रूर से ज़रूर अपलोड कर दूंगी। तो चलिए फिर ट्राई करिए इस मज़ेदार सी गांव स्टाइल रेसिपी को और मैं भी चल रही हूँ अब इसे खाने क्योंकि मुझसे सब्र नहीं हो रहा है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स फिर से एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।